Welcome to prakhar academy. आपका स्वागत है आपके चैनल पर। और आज का जो करंट अफेयर है वो शुरू करने से पहले हम थॉट ऑफ द डे ले लेते हैं। और आज का थॉट ऑफ डे है you can fail a thousand times. देखिए, ऐसा हो सकता है आप हमेशा से हारे हों, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सिर्फ एक जीत, सिर्फ एक जीत काफी है आपको मोटिवेशन से भरने के लिए। So you can fail a thousand times but remember you only need one win. आप यकीन मानिए, जब आप एक, एक बार जीत जाएँगे तो आपके अंदर एक अलग, एक अद्भुत साहस आप महसूस करेंगे। अगर आपको कोई भी डाउट हो अपने, अ, सामर्थ्य पर, तो कभी भी आप अब्राहम लिंकन का एक बार आप उनका जीवनी पढ़ लें, तो मैं ये कहूँगा आपको कि आपके अंदर इतना ज़्यादा साहस भर जाएगा, इतना मोटिवेशन आपको मिलेगा कि आप घबराएँगे नहीं, क्योंकि ऐसी कोई त्रासदी नहीं, ऐसी कोई समस्या नहीं जो उस व्यक्ति के जीवन में ना आई हो। उसके बावजूद एक समय ऐसा आया कि उसने अपना नाम स्वर्णाक्षरों में अंकित करा दिया। तो चलिए खैर, हम शुरू करते हैं इसी थॉट के साथ। और हमारा पहला जो, अ, न्यूज़ है, जस्ट न्यूज़ है, सात या आठ घंटे पहले का न्यूज़ था ये, कि CBSE CISCE, uh, class twelfth board SC junks challenge to cancellation of exams okay evaluation scheme. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, देखिए पिटीशन डली हुई थी। अब सीबीएसई ने अपनी तरफ से स्टैंड रखा और स्टैंड रखते हुए कहा कि भाई हम जो पास करेंगे बच्चों को, ट्वेल्थ वाले बच्चों को, तो कैसे पास करेंगे? टेंथ लेवल पर थर्टी परसेंट, इलेवेंथ पर थर्टी परसेंट, और जो ट्वेल्थ में उनके एग्जाम्स हुए हैं, चाहे टर्म के एग्जाम हुए हैं या बोर्ड के या, या प्रैक्टिकल एग्जाम्स हुए हैं, तो उनके बेसिस पे फोर्टी परसेंट। तो इस एक फार्मूले के साथ वो आएँगे और उस फार्मूले से बच्चों को पास किया जाएगा या जो भी उनका रिजल्ट रहेगा व्हाटएवर। अब हुआ क्या, इसके ऊपर पिटीशन पड़ गई कि भाई ये जो इवैल्यूएशन का सिस्टम है इसको चैलेंज कर दिया गया, या इसके अलावा बहुत सारी पिटीशंस पड़ी हुई थी, जैसे कि, अ, एग्जाम को ही कैंसिल कर दिया जाए या और बहुत सारी चीजें। तो अब इसमें हुआ क्या कि यहाँ पर उन्होंने साफ कर दिया, उन्होंने क्या कहा, साफ तौर पर कह दिया कि भाई ऐसा है, जो सीबीएसई ने हमारे सामने अपना पक्ष रखा है वो जनहित में जो होना चाहिए, जो बेस्ट, बेस्ट होना चाहिए समाज के हित में, वो एक फॉर्मूला तैयार किया है। और मैं उम्मीद करता हूं कि, मतलब ऐसा कोर्ट ने कहा कि हम उम्मीद करते हैं कि ये बेस्ट सोल्यूशन है और किसी एक व्यक्ति के लिए निर्णय को बदला नहीं जा सकता या एक व्यक्ति की इच्छा के अनुसार निर्णय को नहीं दिया जा सकता। ये सार है, बाकी थोड़ा सा पढ़ देते हैं हम इसके बारे में। The Apex Court also dismissed all challenges mounted to the new assessment policies that have been devised by the CBSE and CISCE for computation, computation of marks. तो ये आप देख सकते हैं इसके बारे में। The Supreme Court also accepted the argument of Attorney General K K Venugopal representing the government who told SC that taking into consideration the past performances of student is essential for the evaluation process. तो इस बात को उन्होंने तरजीह दी थी, ठीक है। तो ये बातें हुई। अब मेन बातें क्या रही, तीन मुख्य बातें जो रही इस बेंच की वो मैं बता देता हूं कि मूल्यांकन स्कीम या परीक्षा में बैठने में से किसी एक विकल्प को चुनने की मांग को ठुकराया गया, ठीक है। दूसरी बात, दूसरी बात रखी गई कि जो बारहवीं बोर्ड की फिजिकल परीक्षा है वो जुलाई में ही आयोजित कराने को भी कोर्ट का इंकार है, ठीक है। और थर्ड बात जो रही, सीबीएसई और आईसीएसई को इवैल्यूएशन क्राइटेरिया और मार्किंग स्कीम को आगे बढ़ाने को कहा गया। तो ठीक है, ये मुख्य बातें रही हैं इसके बारे में। तो इस इवैल्यूएशन स्कीम में बस आपको जो मेन बातें याद रखनी है, देखिए मेन बातें ये याद रखनी है क्योंकि एक अपने आप में एक, एक नया केस हुआ है, तो आपको ये याद रखना है कि भाई जो ट्वेल्थ के एग्जाम बोर्ड हुए हैं तो उसका जो फॉर्मूला बताया गया है वो क्या है, थर्टी थर्टी फोर्टी इलेवन। जो आपका क्लास टेंथ है उसमें आपका जो टॉप थ्री होंगे आउट ऑफ फाइव, एक तो वो याद रखना है, थर्टी थर्टी फोर्टी का रेशो याद रखना है। और ये पूछा जाए कि भाई किसकी, किस कोर्ट में इसको रखा गया, तो इसको किसने हेड किया, तो जस्टिस ए एम खानविलकर और जस्टिस दिनेश माहेश्वरी जो हैं उनकी बेंच ने इसके बारे में निर्णय दिया, ठीक है। मेरे ख्याल में इतना काफ़ी है इसके लिए, बहुत डिटेल जाने की जरूरत नहीं। अब अगला प्रश्न आता है question IBA, international boxing association coach committee के सदस्य के रूप में नियुक्त होने वाली जो पहली भारतीय महिला बनी है वो कौन है, तो वो है डॉक्टर तदांग मीनू। और ये कहाँ की रहने वाली है, ये रहने वाली है अरुणाचल प्रदेश की। तो चीफ मिनिस्टर आपको पता होना चाहिए अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है, पेमा खांडू जी, और गवर्नर है वहां पर बंडारू दत्तात्रेय। अगला प्रश्न आता है कि ग्रीन हाइड्रोजन पर दो दिवसीय जो शिखर सम्मेलन की मेजबानी की बात हुई थी वो कौन सा देश करेगा, तो मैं आपको बता दूं कि ये करने वाला कौन है, ये भारत है। Sorry, India to hold the two day BRICS meet on green hydrogen initiatives. India is set to host a two-day summit on green hydrogen initiative starting June 22 involving the BRICS nation. देखिए आज से शुरू हुई है, लेकिन कल कंक्लूजन आएगा तो बहुत अच्छे से डिटेल कल ही कर पाएंगे इसको। बाकी देख लेते हैं, ये आप देख रहे हैं ब्रिक्स इसको जो है वो सपोर्ट कर रहा है, तो आपको पता ही है ब्रिक्स में कौन-कौन शामिल है। ब्रिक्स में शामिल है आपका Brazil, Russia, India, South Africa and China. कभी-कभी प्रश्न पूछा जाता है साउथ अफ्रीका जो है वो उसने कब ज्वाइन किया, या ये पूछा जाता है शुरुआत में कितने देश थे, तो पहले चार देश थे और सबसे लास्ट में आपका साउथ अफ्रीका जो है उसने ज्वाइन किया है, ठीक है। शुरुआत जब इसकी हुई है तो शुरुआत में आपका जो इसका क्या कहते हैं उसको बेसिक है, तो जिम और नील के नाम से एक पर्सन थे, उन्हीं का ये विचार रहा था और ये एस्टेब्लिश हुआ आपका 2009 में, 2010 में फाइनल हुआ।
ठीक है, तो इस तरह से करके इसका एक सफ़र रहा है और एक बड़ा संगठन है। देखा जाए तो ऐसी अर्थव्यवस्थाओं के लिए जो विकासशील देश हैं, मैंने पहले भी आपसे बताया था कि विकसित देशों के अगेंस्ट या विकासशील देशों का हित चाहने वाला ये संगठन है। इसमें सभी जो हैं वो कौन से हैं, विकासशील देश हैं। चलिए खैर, अब आप देख सकते हैं India is set to host a two day summit on the green hydrogen initiative starting June, ये मैं बता चुका हूं। अब मैं थोड़ा सा ये बता देता हूं आपको कि ये ग्रीन जो एनर्जी की बात आपसे कर रहे हैं, हाइड्रोजन की बात कर रहे हैं, तो हाइड्रोजन जो है ये आपका जो सर्च किया गया या इसको डिस्कवर किया गया, तो इसको डिस्कवर करने वाले कौन थे? इसको डिस्कवर करने वाले थे हेनरी कैवेंडिश। कौन थे? Henry Cavendish. ये एक थोड़ा स्पेशल टाइप का you know element है, इसके प्लेस को लेकर के बहुत विवाद रहा है और इसका राइट प्लेस क्या हो, और आपको पता होगा कि आवर्त सारणी में ये फर्स्ट जो स्थान है उस पर आता है क्योंकि इसका एटॉमिक नंबर वन है। ठीक है, इसके तीन आपके आइसोटॉप्स होते हैं, वन, वन एच वन यानी कि प्रोटियम, वन एच टू यानी ड्यूटेरियम और वन एच थ्री जिसे आप ट्राइटियम, ट्रिटियम या जैसे भी आप पढ़ते होंगे। ठीक है, तो ये है आपका थोड़ा सा हाइड्रोजन के बारे में। अच्छा, इसको ग्रीन एनर्जी के रूप में क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि ये साफ सुथरा ईंधन है। इससे जो रेसिडुअल पार्ट है, जैसे हम कोई ईंधन इस्तेमाल करते हैं तो ईंधन इस्तेमाल करने के बाद जैसे एशेस बचेंगी या फिर आपका कुछ कचरा होगा, गार्बेज डेवलप होता है, तो ऐसे ऐसे ईंधन को, ऐसे फ्यूल को हम अच्छा फ्यूल नहीं मानते। ठीक है, तो अच्छा फ्यूल कौन सा होता है? जिसकी कैलोरीफिक वैल्यू अच्छी हो और साथ ही साथ उसके अंदर कोई भी रेसिडुअल पार्ट ना बचे। ठीक है, तो ऐसे में जो आपका हाइड्रोजन है, it is a very good you know fuel, we can use it. चलिए खैर, इसी के साथ ग्रीन इनिशिएटिव की बात हुई, साथ ही साथ बात कर लेते हैं कि भारत ने अमेरिका के साथ इसके लिए एक टास्क फोर्स भी बनाया है, उसके बारे में फिर कभी डिटेल में वीडियो बनाएंगे। अभी अगला प्रश्न है, विश्व संगीत दिवस कब मनाया जाता है? तो मैं बता दूं ये 21 जून का है, 21 जून को ये मनाया जाता है। और 21 जून को एक और दिवस मनाया जाता है, मैं बता चुका हूं, आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, मुझे अच्छा लगेगा अगर आप लिखते हैं तो। सीएसई, सीएसई यानी centre for science, centre for science जो है इसके द्वारा जारी किए गए ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में शीर्ष स्थान पाने वाला शहर कौन सा है? शीर्ष यानी टॉप लेवल पर आने वाला जो शहर है, रहने के हिसाब से सबसे अच्छा शहर, ऐसे समझ सकते हैं। तो पहले नंबर पर जो शहर आता है भारत का वो है बेंगलुरु। बेंगलुरु कहाँ है? कर्नाटका स्टेट में। और सेकंड नंबर पर आता है चेन्नई, जो कि कैपिटल है। किसकी कैपिटल है? ये कैपिटल है आपका तमिलनाडु की। और उसके बाद आता है थर्ड नंबर पर शिमला, और शिमला किसकी कैपिटल है? आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखें। चलिए खैर, अगला प्रश्न आता है, 21वीं शताब्दी, 21वीं सदी के सबसे महान टेस्ट बैट्समैन बने हैं। देखिए मैं आपको बता दूं, ये सबके प्रिय सचिन तेंदुलकर हैं। एक या दो दिन पहले की खबर है ये।
सचिन तेंदुलकर ने आठ साल पहले 2008 2013 में ही टेस्ट क्रिकेट को अलविदा कहा, लेकिन आज भी सचिन तेंदुलकर को इस सदी का सबसे बेहतरीन बल्लेबाज चुना गया है। तो ये प्यार उनका सबके प्रति या सबका उनके प्रति कि महान क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर को 21वीं सदी का सबसे बेहतरीन बल्लेबाज चुना गया है। स्टार स्पोर्ट्स के पोल में सचिन तेंदुलकर ने 21वीं सदी के सबसे महान बल्लेबाज की रेस में श्रीलंका के पूर्व कप्तान कुमार संगाकारा को भी मात दी। स्टार स्पोर्ट्स के कमेंट्री पैनल में वीवीएस लक्ष्मण, इरफान पठान और आकाश चोपड़ा जैसे दिग्गज खिलाड़ी भी शामिल थे। आप समझ सकते हैं वो ऑल इन ऑल रहे हैं, अपने टाइम में वन मैन आर्मी की तरह से लीड करते थे पूरी टीम को। और चलिए खैर अब आगे बढ़ते हैं। तीन जून को राष्ट्रीय टेनिस दिवस मनाने का फैसला किया गया है और ऐसा फैसला करने वाला देश कौन सा है? तो ये देश है आपका स्पेन। कौन सा देश है? स्पेन। टेनिस के जो स्टार खिलाड़ी हैं राफेल नडाल, राफेल नडाल का जन्म दिवस पड़ रहा है किस तारीख को? तीन जून को। तो तीन जून को टेनिस दिवस के रूप में इसीलिए मना रहा है स्पेन क्योंकि जो स्टार खिलाड़ी राफेल नडाल हैं उनका पैंतीसवां जन्मदिन इस दिन पड़ रहा है। और टेनिस के क्षेत्र में उनकी उपलब्धियाँ किसी से छुपी नहीं है। तेरह बार तो उन्होंने क्या किया है, फ्रेंच ओपन को जीत चुके हैं। अब बात करते हैं स्पेन की, तो स्पेन की कैपिटल क्या है? वो है मैड्रिड। करेंसी यूरो है। प्राइम मिनिस्टर कौन है? पेड्रो सांचेज। ठीक है, अगला प्रश्न आता है भारतीय वायुसेना में जम्मू कश्मीर से पहली महिला फाइटर कौन बनी है? तो ये है माविया सूदन, और ये आप देख सकते हैं ये माविया है और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आप याद कर सकते हैं। अब अगला प्रश्न है Central European University Open Society Award ये किसे मिला है? ये मिला है के के शैलजा को। याद कीजिए ये स्वास्थ्य मंत्री हैं कहीं की, मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए, रही हैं मतलब एक्स, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखेंगे ये लिखेंगे ये कहाँ की स्वास्थ्य मंत्री रह चुकी हैं, पहले काफी चर्चा में रही हैं। अगला प्रश्न है हाल ही में आईएमएफ में उच्च सलाहकार समूह के सदस्य के रूप में किसे नामित किया गया? तो ये है मोंटेक सिंह अहलूवालिया, सभी लोग इनसे परिचित होंगे और योजना आयोग के पूर्व उपाध्यक्ष रह चुके हैं। ठीक है, अब बात कर रहे हैं, ये गलत यहां पोस्ट हो गया है, चलिए खैर आगे बढ़ते हैं। मुख्यमंत्री युवा उद्यमी और महिला उद्यमी योजना का शुभारंभ किस राज्य के द्वारा किया गया? देखिए ये स्टेट जो है ये बिहार है, बिहार राज्य सरकार के द्वारा ये शुरू किया गया है युवा उद्यमी और महिला उद्यमी। देखिए एंटरप्रेन्योरशिप जो है ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज हो गई है आज की डेट में। आप समझ सकते हैं रोजगार नहीं है, जॉब्स नहीं है, युवा भ्रमित है, परेशान है, और ऐसे में उसके लिए कोई भी योजना लाना, उसके लिए उसको प्लान करना, उस एनर्जी को, ये हमारी ऊर्जा है, इस ऊर्जा को जब तक कि हम सही डायरेक्शन नहीं देंगे तो डेवलपमेंट नहीं हो सकता। एक गवर्नमेंट, एक देश कैसे विकसित हो सकता है जब उसकी जो पॉपुलेशन है, जो युवा है, वही भ्रमित रहेगा। तो इसके लिए इंपॉर्टेंट है कि कुछ योजनाएँ आएँ। तो एक अच्छी योजना है युवा उद्यमी और महिला उद्यमी योजना, और ये, ये बिहार, ये बिहार राज्य सरकार, ये बिहार राज्य सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। अब चीफ मिनिस्टर कौन है इसमें? चीफ मिनिस्टर हैं आपके नीतीश कुमार हैं और गवर्नर हैं फागू चौहान। अगला प्रश्न आता है, वी कनगराज किस राज्य पुलिस शिकायत प्राधिकरण के अध्यक्ष रहे हैं? तो मैं आपको बता देता हूं, ये आंध्र प्रदेश से हैं, आंध्र प्रदेश के लिए चुने गए हैं। और चीफ मिनिस्टर यहां पर कौन है? जगन मोहन रेड्डी जी हैं। गवर्नर हैं विश्वभूषण हरिचंद्रन। अगला प्रश्न आता है कि किस राज्य के द्वारा स्कूली पाठ्यक्रम में योगा को शामिल किए जाने की बात कही गई है? तो ये है आपका हरियाणा स्टेट। हरियाणा स्टेट में जो पाठ्यक्रम है उसमें योगा को शामिल करने की बात की जा रही है। मनोहर लाल खट्टर जी के द्वारा ये एक साल का एक कोर्स है और गवर्नर सत्यदेव नारायण आर्य हैं। अगला प्रश्न आता है, दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा हीरा खोजा गया। देखिए कई दिन से ये न्यूज़ जो है मैं डालना चाह रहा हूँ लेकिन रोज छूट जाती है। अब मैं आपको बता देता हूँ, ये बोत्सवाना है, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का एक देश है बोत्सवाना। ये आप देख सकते हैं, ये ऑरेंज कलर में जो आप देख रहे हैं ये है आपका बोत्सवाना, ठीक है। और चलिए इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। साउथ अफ्रीका का थोड़ा अपर पार्ट पर है ये, यानी नॉर्दर्न साइड में है, और इधर आपका नामीबिया हो गया इसके वेस्ट में। तो ऐसे आप इसको याद कर सकते हैं। नॉर्थ जो ईस्ट है, नॉर्थ ईस्ट में जिम्बाब्वे है और इसके नॉर्थ में जाम्बिया है, नॉर्थ वेस्ट में आपका अंगोला भी है। ओके, तो ऐसे आप इसकी लोकेशन को ट्रेस कर सकते हैं। कैपिटल की बात करें तो गैबन है और करेंसी है बोत्सवाना प्यूला, बी डब्ल्यू पी। प्रेसिडेंट कौन है? ये है आपके मोगवा मोगवित्स्की मसीसी। अगला प्रश्न आता है इसके बाद, किस राज्य सरकार के द्वारा योग विज्ञान में एक वर्षीय पाठ्यक्रम शुरू किया गया है? तो एक वर्षीय पाठ्यक्रम जो शुरू किया गया है योग में, ये किसके द्वारा किया गया है? ये दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा किया गया है और ये है आपका मेडिटेशन एंड योगा साइंस, ठीक है। तो ये एक वर्षीय कोर्स है जो प्रारंभ किया जा रहा है। तो इसी के साथ आज के जो करंट अफेयर हैं वो समाप्त होते हैं। मैं उम्मीद करता हूं आपको अगर कंटेंट पसंद आए तो please like, subscribe and share. Thanks lot for watching this video. Have a good night.